अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, I hope आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है nikah nama, जिसे nikah form भी कहा जाता है। nikah form जो होता है वो बेसिकली एक कॉन्ट्रैक्ट की शक्ल का एक डॉक्यूमेंट होता है। जिस तरह हम लोग आम ज़िंदगी में कोई भी एग्रीमेंट करते हैं दो पार्टीज़ या दो से ज़्यादा, तो उसको डॉक्यूमेंट की शक्ल में लिख लिया जाता है ताकि फ्यूचर में आने वाले किसी भी मसाइल से बचा जा सके। उसी तरह nikah form भी एक रिटन फॉर्म में होता है। हालांकि शरई तौर पर ज़ुबानी भी निकाह किया जा सकता है, यानी कि गवाहान की मौजूदगी में इजाब व कबूल, हक महर वगैरह को तय कर लेना, इसके ज़रिए निकाह हो सकता है। लेकिन पाकिस्तानी लॉ में इसको रजिस्टर्ड करवाना इसलिए ज़रूरी किया गया है ताकि लड़का और लड़की दोनों पार्टीज़ जो हैं फ्यूचर में आने वाले किसी किस्म के मसाइल से एक दूसरे के हकूक़ को प्रिजर्व कर सकें, उनको महफूज किया जा सके। अगर हम nikah form की बात करें तो nikah form जो होता है उसकी चार कॉपीज़ होती हैं, जिसे परतें कहा जाता है, यानी कि उसकी चार परतें होती हैं। एक परत जो होती है वो nikah registrar अपने पास रख लेता है, दूसरी परत जो होती है वो union council, जो मुतलका union council होती है वहाँ पे जमा करवा दी जाती है, तीसरी परत जो है वो लड़की वालों को दे दी जाती है और चौथी परत लड़के वालों को दे दी जाती है। nikah form जो होता है उसके बेसिकली 25 कॉलम होते हैं। इन कॉलम्स को फिल करना अपनी मौजूदगी में, दोनों पार्टीज़ की मौजूदगी में फ़िल करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि लड़की वाले जो है वो निकाह खान जो होता है उसके साथ मिलके गलत किस्म की एंट्रीज़ उसमें कर देते हैं। लड़के वालों को उसके बारे में पता नहीं होता। बाद में जब उनको nikah form की कॉपी दी जाती है, परत उनको दी जाती है, तो उनको पता चलता है कि हक महर की रकम जो है वो बहुत ज़्यादा लिख ली गई है या किसी किस्म का दूसरा कोई फ्रॉड जो है उसके अंदर किया गया है। इसलिए लॉ के मुताबिक जो है निकाह खां की ये ड्यूटी है कि जितने भी कॉलम्स हैं उनको फिल करे, किसी किस्म के कॉलम को खाली ना छोड़े और ना ही उसको क्रॉस करे, बल्कि हर कॉलम को सही तरीके से फिल किया जाए। अगर वो इस तरह नहीं करता तो उसे कानून सज़ा देने का मुतलक है। उसे एक माह तक सज़ा बतौर कैद दी जा सकती है या इसके अलावा 25,000 रुपये जुर्माना या दोनों भी दिए जा सकते हैं। अब हम बात करते हैं nikah नामे की। nikah नामे के मैंने पहले बताया है कि 25 कॉलम होते हैं। सबसे पहला जो कॉलम होता है उसके अंदर जो मुतलका ward नंबर है उसके बारे में लिखा जाता है, फिर टाउन या union council, उसके बाद तहसील और थाना, जो यानी कि वो तहसील है उसके अंदर थाना शाना मौजूद है वो सेम ही होगा तहसील यानी कि। उसके बाद जो मुतलका डिस्ट्रिक्ट है उसके बारे में लिख दिया जाएगा।
दूसरे नंबर पे जो कॉलम होता है उसके अंदर दूल्हा, उसके वालिद का नाम, उसका एड्रेस, उसका आईडी कार्ड नंबर, ये जो ब्लॉक्स वगैरह बने हुए होते हैं इसके अंदर उसका आईडी कार्ड नंबर लिखा जाता है। इसी तरह तीसरे कॉलम में जो है वो लड़की का नाम, उसके वालिद का नाम, उसका एड्रेस और उसका आईडी कार्ड नंबर लिखा जाता है। उसके बाद जो पांचवा कॉलम होता है उसके अंदर इस चीज़ को लिखा जाता है कि जो दुल्हन है वो कुंवारी है या वो तलाक याफ्ता है या बेवा है। अगर तलाक याफ्ता या बेवा है तो उसके बच्चे कितने हैं, उनकी तादाद वगैरह उसके बारे में लिखा जाता है। और उसके बाद जो कॉलम नंबर 6 होता है उसके अंदर दुल्हन की उम्र लिखी जाती है। दुल्हन की उम्र जो है वो एग्जैक्ट भी लिखी जा सकती है, यानी कि 22 साल, 23 साल, या उसकी जो डेट ऑफ बर्थ है उसको भी लिखा जा सकता है। मिसाल के तौर पे 4/6/1990, 92 जो भी यानी कि वो है उसको लिखा जा सकता है। दुल्हन की उम्र को यहाँ पे सही लिखना इसलिए लाजिम है चूँकि फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस के मुताबिक लड़की के लिए शादी की उम्र जो कम से कम है वो 16 साल और लड़के के लिए 18 साल है, ताकि इसकी किसी भी चीज़ की वायलेशन ना हो सके, इसलिए जो उम्र है उसको बिल्कुल सही से लिखा जाता है। उसके बाद 7 नंबर जो कॉलम है उसमें दुल्हन की तरफ से अगर कोई वकील मुतय्यन किया गया है तो उसकी वल्दियत वगैरह। नॉर्मली लड़का और लड़की की तरफ से जो वकील होते हैं वो उनके वालिदैन यानी कि वालिद या फिर उनका भाई, कोई भी करीबी रिश्तेदार हो सकता है। उसके बाद जो गवाहान है उनके बारे में। उसके बाद मेन जो पार्ट है इसका वो स्टार्ट होता है कॉलम नंबर 13 से। 13 से लेके 16 तक जो है वो हक महर के बारे में लिखा जाता है। ये सबसे इम्पोर्टेंट कॉलम्स हैं, इनको अच्छे से पढ़ना फिर उसके बाद साइन करना दोनों पार्टीज़ के लिए बहुत ज़रूरी है। कॉलम नंबर 13 जो है वहाँ पे हक महर की जो टोटल रकम है उसके बारे में लिखा जाता है और 14 में ये बताया जाता है कि महर की कितनी रकम मुअज्जल है और कितनी गैर मुअज्जल या मुअज्जल, जिसे इंग्लिश में प्रॉम्प्ट और डेफर्ड कहा जाता है। यानी कि एक तो हक महर वो होता है जो मौके पर अदा कर दिया जाता है, जो नॉर्मली आजकल के रिवाज के मुताबिक 5,000 या 10,000, जो कि 10 दिरहम से कम नहीं होना चाहिए शरण। नॉर्मली उसकी मिकदार जो है वो 5,000 10,000 इस तरह ही रखी जाती है। और जो गैर मुअज्जल होता है वो लड़की किसी भी वक्त शादी के बाद डिमांड कर सकती है, या जब खावंद तलाक दे या फिर खावंद की वफ़ात हो जाए, इन कंडीशंस में जो है वो गैर मुअज्जल हक महर उसे दिया जाता है। जो मुअज्जल हक महर है जिसे promt dower भी कहा जाता है, वो मौके पर ही अदा कर दिया जाता है आजकल के रिवाज के मुताबिक। उसके बाद 15 नंबर कॉलम में लिखा जाता है कि आया कि महर का कुछ हिस्सा मौके पर अदा किया गया तो उसकी मिकदार, तो उसके बारे में लिख दिया जाता है कि इतना जो हक महर है वो मौके पर अदा कर दिया और इतना जो है वो बाद में अदा किया जाएगा। अब जो गैर मुअज्जल हक महर है, मिसाल के तौर पे कोई मकान, कोई कोठी, कोई प्रॉपर्टी, अगर इस किस्म की कोई चीज़ हक महर में लिखी गई है तो उसकी एग्जैक्ट लोकेशन के बारे में, उसकी मार्केट वैल्यू के बारे में, ये सारी चीज़ों के बारे में लाजमी मेंशन करना चाहिए ताकि किसी किस्म के फ्रॉड से बचा जा सके। और अगर कोई सोना गोल्ड वगैरह है तो उसकी भी साथ मार्केट वैल्यू मेंशन कर दी जाए। अब प्रॉपर्टी के हवाले से किसी किस्म की साथ रजिस्ट्री की ज़रूरत नहीं होती। लॉ ये कहता है, सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर जजमेंट्स भी दी हैं कि अगर हक महर के अंदर कोई प्रॉपर्टी वगैरह लिखी जाती है गवाहान की मौजूदगी में, बजाय इसके सिवाय इसके कि कोई मजबूत शवाहिद, कोई सबूत लड़के की तरफ से दिए जाएं, अगर वो देगा तो उसको कैंसिल करवाया जा सकता है, अदरवाइज़ उसको एक प्रॉपर प्रूफ ही समझा जाता है कि ये प्रॉपर्टी जो है वो लड़की के नाम है और किसी वक्त भी लेने की हकदार है। तो ये था कॉलम नंबर 12 से लेकर 16 तक जो हक महर से मुतल्लिक था। अब उसके बाद जो कॉलम नंबर 17 है उसके अंदर लिखा जाता है कि शोहर अगर किसी किस्म की कोई ख़ास शर्त वगैरह कोई रखी गई हो, मिसाल के तौर पे नॉर्मली क्या होता है कि इन शराइत में लिखा जाता है कि जो खावंद है शादी के बाद लड़की को महाना जो है वो पॉकेट मनी, जिसे मेंटेनेंस भी कहा जाता है, नानो नफ़का, यानी कि इतने पैसे वो हर माह उसे दिया करेगा। उसके अलावा ये भी शराइत में लिखा जा सकता है कि लड़की अगर जॉब करती है वो शादी के बाद भी उसे जो है ना मुलाजमत करने से रोका नहीं जाएगा। इस किस्म की कोई शराइत भी लिखी जा सकती हैं। उसके बाद जो कॉलम नंबर 18 है talaq e tafeez के हवाले से, नॉर्मली समझा जाता है तलाक जो है वो सिर्फ खावंद अपनी बीवी को दे सकता है, लेकिन कॉलम नंबर 18 जो है nikah form का वो बहुत अहम है। उसके मुताबिक talaq e tafeez के ज़रिए बीवी भी अपने शोहर को तलाक दे सकती है अगर उसे ये हक दिया जाए। आम तौर पर मुआशरे में इस चीज़ को गलत समझा जाता है कि शादी के वक्त ही talaq e tafeez के बारे में बात की जाए, लेकिन ये लड़की का शरई हक है, उसको ये हक मिलना चाहिए, क्योंकि अगर उसे talaq e tafeez का हक नहीं दिया जाता तो वो अदालत में जाएगी खुला के लिए, और जब वो खुला लेगी तो उसे अपना हक महर छोड़ना पड़ता है।
जो भी हक महर में लिखी गई कोई प्रॉपर्टी, कोई सोना, कोई पैसे वगैरह जो भी होंगे, लड़की को जब वो खुला लेगी तो उसे वो सारी चीज़ों को वापस करना पड़ेगा, किसी किस्म का वो क्लेम नहीं कर सकती। लेकिन अगर talaq e tafeez का हक लड़की को दिया जाए तो लड़की तलाक भी ले सकती है और उसे अपने हक महर की जो रकम या प्रॉपर्टी है उसको भी छोड़ना नहीं पड़ेगा। और लड़के की तरह सिंपली उसे जो union council है आर्बिट्रेशन, उसके चेयरमैन को एक एप्लीकेशन देनी है। उसके बाद वो दोनों लड़का लड़की को कॉन्सिलिएशन के लिए यानी कि सालसी के लिए उनके दरमियान सुलह के लिए बुलवाएगा। अगर उनके दरमियान सुलह हो जाती है तो ठीक, अदरवाइज़ उनके दरमियान तलाक हो जाएगी। उसके बाद जो कॉलम नंबर 19 है वो है कि आया कि शोहर के तलाक के हक पर किसी किस्म की कोई पाबंदी लगाई गई है या नहीं, यानी कि शोहर अगर तलाक देगा तो उसके ऊपर कोई भी पाबंदी लगाई जा सकती है। मिसाल के तौर पे कि अगर वो तलाक देगा तो वो इतने पैसे अदा करेगा या कोई भी दूसरे रिस्ट्रिक्शन। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक ये जो कॉलम नंबर 17 और 19 है, 17 जिसके अंदर कोई भी शर्त रखी गई, 19 जिसके अंदर शोहर के ऊपर तलाक देने पर पाबंदी लगाई गई, ये अनलॉफुल है, यानी कि ये गैर कानूनी है। शोहर के ऊपर तलाक के लिए किसी किस्म की कोई भी पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। लेकिन चूंकि निकाह एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है और सिविल कॉन्ट्रैक्ट में दोनों पार्टीज़ का राज़ी होना लाजमी है, तो दोनों एक दूसरे की मर्ज़ी से समझौते से कुछ भी उसके अंदर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद है कॉलम नंबर 20, आया कि शादी के मौके पर मेहर और नान नफ़का वगैरह से मुतल्लिक कोई दस्तावेज़ात वगैरह तैयार की गई, यानी कि nikah form के अलावा अगर कोई भी साथ डॉक्यूमेंट्स लगाया गया है, मिसाल के तौर पे मेंटेनेंस के हवाले से, सामान जहेज़ के हवाले से, या हक महर में कोई प्रॉपर्टी वगैरह है तो उसकी कोई डॉक्यूमेंट साथ अटैच किया गया है तो उसके बारे में भी यहाँ पे मेंशन किया जाता है। उसके बाद जो कॉलम नंबर 21 है उसके अंदर है आया दूल्हा के पहले से कोई बेवा वगैरह मौजूद है, यानी कि अगर शोहर की दूसरी शादी होगी तो उसके बारे में भी लिखा जाएगा। 21, 22, 23 कॉलम के अंदर, 24 के अंदर ये चार कॉलम जो हैं इनके अंदर मर्द की अगर दूसरी शादी है तो उसके बारे में, कोई बच्चे वगैरह हैं तो उनके बारे में, उसकी जो मौजूदा बीवी है उसके बारे में, और उसने जो है वो arbitartion council से इजाज़त ली है, अगर ली है तो उसके बारे में लिखा जाएगा, किस तारीख को ली है उसके बारे में भी लिखा जाएगा, ताकि बाद में इस किस्म का कोई भी मसला पैदा ना हो कि शोहर पहले से ही शादीशुदा था, तो ये सारे कॉलम भी फिल करने चाहिए। उसके बाद जो लास्ट वाले कॉलम हैं 23, 24, 25, वो निकाह खां रजिस्ट्रार के हवाले से होते हैं, यानी कि जो निकाह खां है, जो निकाह पढ़ाने के लिए आया है उसके बारे में, यानी कि नाम, वल्दियत, उसका CNIC number, उसके बाद जो रजिस्ट्रेशन nikah registrar है उसके बारे में, रजिस्ट्रेशन की फ़ी वगैरह, उस सारी चीज़ों के बारे में। एंड पे लड़का लड़की के और उनके जो वकील हैं, गवाहान हैं, उनके भी साइन यहाँ पे लिए जाते हैं। तो ये था nikah form के बारे में। अब nikah form को ख़ुद भी रजिस्टर्ड किया जा सकता है। उसका बेसिक तरीका ये है कि गूगल प्ले स्टोर जो है वहाँ पे बल्दिया ऑनलाइन के नाम से गवर्नमेंट ने एक एप्लीकेशन लॉन्च की है। उसको आप डाउनलोड करके वहाँ पे अपना अकाउंट बना के लड़का और लड़की की जो इन्फॉर्मेशन है, जो कवायफ आपने यहाँ पे nikah form में एंटर की हैं, वहाँ पे एंटर करके उसके बाद union council से आपको कॉल आ जाएगी कि आपका जो है वो nikah form जो रजिस्टर्ड होता है, कंप्यूटराइज फॉर्म होता है, वो तैयार है, वो आप आके ले सकते हैं। और उसकी आजकल जो है वो 200 रुपये फ़ी होती है, वो आप दे के उसको वो कर सकते हो। अब जो nikah form है उसको रजिस्टर्ड करवाना भी लाजमी है, क्योंकि जब तक आप रजिस्टर नहीं करवाएंगे आप अपने राइट्स को, अपने हकूक़ को क्लेम ही नहीं कर सकते। और ना ही जो लड़की है वो अपना आईडी कार्ड बनवा सकती है, क्योंकि जब तक रिकॉर्ड सारा ऑनलाइन नहीं होगा तब तक वो नादरा से अपना आईडी कार्ड नहीं बनवा सकती। और बाद में बच्चों की पैदाइश के वक्त जो बर्थ सर्टिफिकेट है वो भी नहीं बन सकता, इसलिए उसकी रजिस्ट्रेशन, उसको कंप्यूटराइज करवाना बहुत ज़रूरी है। ये था आज का टॉपिक। I hope आप लोगों को समझ आई होगी। अगर किसी किस्म की कोई क्यूरी हो तो काइंडली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you, अल्लाह हाफिज़।